हेलो friends, आज की इस video में बात करने वाले हैं कि एक Square और एक rhombus में क्या अंतर होता है, क्या Difference होता है दोनों के बीच में। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी हम लिख देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी Square की क्या होगी कि इसकी जो साइड्स होती है वो इक्वल होती है, मतलब side A B, B C, D C और ए डी, ये चारों साइड इक्वल होगी। तो हम यहाँ पर लिख देंगे A B equals to B C equals to D C equals to A D, ठीक है। और यही सेम प्रॉपर्टी हमारी rhombus की भी होती है। Rhombus की भी सभी साइड जो होती है वो एक दूसरे के इक्वल होती है, ठीक है। तो इसमें भी हम लिख सकते हैं A B equals to B C equals to D C equals to A D. तो इसका मतलब ये हुआ, हम कैसे पता लगाए कि ये Square है और ये rhombus है। अभी देखिए सेकंड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेकंड प्रॉपर्टी क्या बोलती है, ए बी जो साइड है और डी सी जो साइड है ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होगी, मतलब आमने सामने की जो साइड होगी वो एक दूसरे के पैरेलल होगी, यानी कि ए बी साइड जो होगी वो पैरेलल हो जाएगी डी सी के, ठीक है। उसी तरह A D side B C के पैरेलल हो जाएगी, तो हम यहाँ पर लिख देंगे ए डी साइड जो है वो बी सी के पैरेलल हो जाएगी। पर यही सेम प्रॉपर्टी हमारे rhombus में भी होती है। Rhombus की प्रॉपर्टी भी ये वाली सेम है, ए बी जो साइड है, ये वाली जो साइड है ये पैरेलल हो जाएगी डी सी के, ठीक है। और जो ए डी साइड है, ए डी साइड ये पैरेलल हो जाएगी बी सी के। तो यहाँ तक दोनों प्रॉपर्टी हमारी सेम है। अब देखिए थर्ड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। जो एंगल होते हैं Square के, यानी कि angle A, angle B, angle D और एंगल सी, चारों एंगल 90 डिग्री के होते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं angle A equals to angle B equals to angle C equals to angle D equals to 90 degree, मतलब चारों एंगल 90 डिग्री के होते हैं Square में। पर rhombus जो होता है इसमें जरूरी नहीं कि जो चारों एंगल हो वो इस 90 डिग्री हो, ये जरूरी नहीं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं it's not compulsory, it's not compulsory that the angles, that the all angles are 90 degree, ठीक है। तो ये यहाँ पर जरूरी नहीं कि जो हमारा rhombus है इसमें हर एक एंगल 90 डिग्री है, तो ये दोनों, इन दोनों के बीच में Difference हो जाएगा। अगर rhombus का जो एंगल है, rhombus के जो एंगल है वो 90 डिग्री हो गए तो वो एक Square बन जाएगा, वो ही एक Square बन जाएगा, मतलब हर एक Square जो है वो rhombus है। पर ये जरूरी नहीं कि हर rhombus Square हो, ठीक है। आप इस पॉइंट को याद रखिए। अब देखिए फोर्थ प्रॉपर्टी की बात कर लेते हैं। फोर्थ प्रॉपर्टी में आ जाएगा कि जो डायगोनल होते हैं, मतलब ये जो Square है हमारा, इसके डायगोनल, इसके डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पे, मतलब ये जहां पर बाइसेक्ट करेंगे वो सभी एंगल 90 डिग्री हो जाएंगे। सपोज करिए ये पॉइंट ओ है, तो बाइसेक्ट करने का मतलब क्या हो जाएगा, बाइसेक्ट करने का मतलब हो जाएगा ए ओ, ए ओ इक्वल हो जाएगा ओ सी के, ओ सी के, ठीक है। और दूसरा जो हमारा डायगोनल है वो भी बाइसेक्ट हो जाएगा, मतलब डी ओ इक्वल हो जाएगा ओ बी के। तो यहाँ पर लिख देते हैं D O equals to O B. और यही सेम प्रॉपर्टी जो हमारी फोर्थ प्रॉपर्टी है, यही सेम प्रॉपर्टी हमारे Rhombus में भी हो जाएगी, ठीक है। Rhombus के मैं डायगोनल बना दूं अगर, ये देखिए मैंने डायगोनल बना दिए, तो ये पॉइंट सपोज करिए ओ है, तो जो Rhombus होता है उसके डायगोनल भी 90 डिग्री पर एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। ये सभी एंगल 90 डिग्री होंगे। तो जब बाइसेक्ट करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, A O equals to O C और D O equals to O B. तो हमने यहाँ पर ये प्रॉपर्टी भी लिख दी। अब देखिए फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या होती है। फिफ्थ प्रॉपर्टी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिससे आप एकदम डिफरेंस कर सकते हैं Square और Rhombus के बीच में। अब देखिए फिफ्थ प्रॉपर्टी में Square में क्या होता है, जो Square के डायगोनल होते हैं, डायगोनल्स आर इक्वल, जो हमारा Square होता है इसके डायगोनल इक्वल होते हैं, मतलब ए सी ये एक डायगोनल है, ये इक्वल हो जाएगा डी बी के, क्योंकि डी बी भी एक डायगोनल है। तो ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिससे आप एकदम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं दोनों के बीच में। तो यहाँ पर फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, diagonal are not equal, diagonals are not equal. जो हमारा Rhombus होता है उसके डायगोनल इक्वल नहीं होते, मतलब A C is not equals to D B, ठीक है। यही एक ऐसी प्रॉपर्टी है। अब देखिए अगर हमें किसी Rhombus को Square बनाना हो तो हम क्या करेंगे, उसके डायगोनल को बराबर कर देंगे। अगर डायगोनल बराबर कर दिए तो उसके जो एंगल होंगे वे खुद ब खुद 90 डिग्री हो जाएंगे, मतलब वो एक Square बन जाएगा। तभी मैं बोल रहा हूं कि जो Square होता है हर एक Square Rhombus होता है, पर ये जरूरी नहीं कि जो हर Rhombus है हर एक Rhombus वो Square हो, ये जरूरी नहीं। तो आप ये चीज याद रखिए। अब देखिए हम बात करते हैं इनके Perimeter की, ठीक है। तो सबसे पहले हम Square का Perimeter देखते हैं। Square की सपोज करिए ये साइड ए है, तो इसकी जो हर एक साइड हो जाएगी वो ए ही हो जाएगी, क्योंकि हर एक साइड इक्वल होती है। तो यहाँ पर हम ए ए मार्क कर देते हैं, ठीक है। और यही चीज Rhombus में हो जाएगी। अगर Rhombus की एक साइड ए के बराबर मान ले तो चारों साइड ए के बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर डिनोट कर देते हैं कि चारों साइड ए के बराबर हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो Perimeter होता है वो सम होता है हमारी चारों साइड का। तो यहाँ पर हम सम कर देते हैं A plus A plus A plus A, कितना हो जाएगा ये फोर ए। तो जो Perimeter होगा Square का वो फोर ए आ जाएगा। इसी तरह जो Rhombus का Perimeter है ये भी फोर ए आ जाएगा, मतलब चारों साइड को ऐड कर दो। अब हम बात करते हैं इनके एरिया की।
तो जो एरिया होता है Square का, उसका फॉर्मूला क्या होता है? Square का जो एरिया होता है वो होता है ए Square, यानी कि एक साइड का Square. सपोज करिए ए इक्वल्स टू चार है, चार सेंटीमीटर, यानी कि हमें चार सेंटीमीटर इसकी साइड दे दी Square की, तो जो इसका एरिया हो जाएगा वो चार चौक सोलह सेंटीमीटर Square हो जाएगा। ठीक है, आप ऐसे इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। और उसी साइड अगर हम एरिया निकाल दें Rhombus का, तो Rhombus का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? One by two into D one into D two. अब ये D one into D two क्या होते हैं? ये होते हैं इसके डायगोनल। एक डायगोनल, किसी भी एक डायगोनल को आप डी वन मान लीजिए, मतलब एक डायगोनल को डी वन मान लीजिए और दूसरे डायगोनल को डी टू मान लीजिए। तो one by two into D one into D two, ये इसका एरिया होता है। ध्यान रखिए जो डायगोनल्स होंगे वो आपको क्वेश्चन में गिवन होंगे, मतलब Rhombus के डायगोनल्स गिवन कर देंगे और आपसे एरिया पूछ लेंगे, तो आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो मैंने आपको सभी प्रॉपर्टी और इसके सभी फॉर्मूलाज करा दिए हैं। अगर आपको ये video अच्छी लगी तो इस video को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट video में।